नमस्कार, welcome to Namitas Golden Kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ Paneer Lababdar. इसके लिए हमें चाहिए पनीर। ये हमने डेढ़ सौ ग्राम पनीर ले लिया है और उसको हमें छोटे छोटे स्क्वायर पीसेस में इसको काट लिया है। अब चलते हैं हम अपनी गैस की तरफ। गैस पे हम एक रख देंगे हम एक पैन, उसमें हम डालेंगे दो स्पून ऑयल और इसके साथ ही हम इसमें एक इसके टेस्ट के अच्छा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक स्पून बटर और इसको अच्छे से जब तक ये मेल्ट हो रहा है फिर हम इसके बाद इसमें डालेंगे साबुत गरम मसाला, जो कि अब सबसे पहले हम डाल देते हैं इसमें जीरा और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक, एक तेज पत्ते का टुकड़ा और एक डालेंगे हम इसमें बड़ी इलायची साबुत और इसके बाद हम इसमें एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे और तीन चार काली मिर्च और तो दो तीन लौंग और ये सारा साबुत गरम मसाला जो है हम एक साथ डाल के इसको हम अच्छे से सौटे करेंगे जब तक ये क्रैकल हो जाएगा। इसके बाद हम इसको में डालेंगे एक कटी हुई प्याज। एक प्याज हमने इसमें लिए, इस रेसिपी में एक प्याज है, उसको हमने काट के छोटे छोटे पीसेस में रख लिया है। अब हम उसको जब ये क्रैकल हो जाएगा तो उसको इसमें डालेंगे। और इसके रेसिपी का एक टिप ये है कि हम जितनी इसमें प्याज लेते हैं उसका डबल टमाटर का यूज़ करते हैं। तो इसलिए जैसे हमने यहाँ पे एक प्याज ली है तो हमें इसमें दो टमाटर डालने पड़ेंगे। तो इसलिए हमने एक प्याज इसमें डाल दिए काट के। अब हमने दो टमाटर इसके बाद काट के रख लिए हैं जो हम इसमें अभी थोड़ी देर में डालेंगे। अब जब हमारी प्याज सौटे हो जाएगी तो हम इसमें डालेंगे तीन चार लहसुन की कलियाँ और हम इसको अच्छे से इसको भी भून लेंगे। और अब <clears throat> देखिए अब हमारा ये अच्छे से भुन गया। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। ये टमाटर दो टमाटर के पीसेस हैं। अब इसको अच्छे से सौटे करेंगे जब तक हमारा इसके लिए जब तक ये टमाटर गल नहीं जाएगा तब तक हम इसको चलाते रहेंगे। इसके लिए हम इसमें डालेंगे अब थोड़ा सा नमक, जिससे नमक से जो है ये टमाटर अच्छे से गल जाता है। और हम इसको जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाता तब तक इसको चलाते रहेंगे। और ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हम जब हमारा टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा तो हम इसे सारा मसाला जो है अब इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। जब हमारा ये सब इसको अच्छे से हम भूनेंगे और जब ये मसाला भुन जाएगा तो हम इसमें डालेंगे मसाला। हमने डाल दिया क्वार्टर चम्मच लाल मिर्च और हाफ टेबल स्पून हम डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर और इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे। जब हमारा ये मसाला भुन जाएगा, अच्छे से हमको भूनना है तो हम इसको ठंडा करके मिक्सर जार में डालेंगे। इसको हमें पीसना है। जब बिल्कुल ठंडा, याद रखिए जब ये ठंडा हो जाए तभी पीसिए, नहीं आपको प्रॉब्लम होगी, आपका मिक्सर से बाहर आ जाएगा ये। अगर हम गरम गरम इसे भूनेंगे, पीस इसमें पीसेंगे तो इसके बाद हम इसको बंद करके इसको ठंडा होने के बाद अच्छे से मिक्सर में पीस लेंगे। हमारा देखिए ये मिक्सर तैयार हो गया पीस के। अब हमने इसको एक छन्नी में डाल के उसको छान लेंगे। और ये देखिए अभी थोड़ा थिक लग रहा है, इसलिए हम थोड़ा सा इसमें पानी डाल के इसे थोड़ा और स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। अब ये ऊपर देखिए छन्नी का जो मोटा मोटा पार्ट है मसालों का या टमाटर के बीज वगैरह वो सब ऊपर रह जाएंगे और ये नीचे हमारा थिक एक थिक पेस्ट स्मूथ आ जाएगा। अब हम इसमें डाला डालेंगे थोड़ा सा पानी जैसे कि हमारी इसकी थिकनेस जो है कम हो जाएगी और ये हमारा स्मूथ पेस्ट बन जाएगा। हम इसको थोड़ा सा चला के देंगे थोड़ा सा बटर बटर से जैसे इसका टेस्ट जो है और एनहेंस हो जाएगा। एक स्पून करीब बटर डाल दिया है हमने इसमें और इसको मिक्स कर देंगे और जिससे हमारा ये Paneer Lababdar का टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हनी, या हनी के बजाय आप इसमें शुगर भी डाल सकते हैं आधा चम्मच, और इसके, इससे इसका टेस्ट थोड़ा सा मीठा सा अच्छा आता है। अब हम इसमें डाल देंगे पनीर के सारे पीसेस जो हमने काट के रखे थे और इसको इसमें मिक्स करेंगे मसाले के साथ, जिससे कि थोड़ा सा इसको दो मिनट के लिए गैस पे सौटे करेंगे, जिससे कि मसाला और पनीर सब मिल जाए आपस में। और ये देखिए हमारा लबाबदार पनीर तैयार है। अब हम इसको जो है ये प्लेटिंग के लिए एकदम तैयार है। अब इसको हम कर लेंगे इसकी प्लेटिंग। ये देखिए बिल्कुल रेडी है, ये हमने कर दी है प्लेटिंग। और इसमें हमने थोड़ा सा डालेंगे ऊपर से बटर और इसकी गार्निशिंग के लिए हमने थोड़ी डाल दी है फ्रेश मलाई। और देखिए हमारा ये पूरा Paneer Lababdar तैयार है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। इसको सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करिए जिससे मैं आपको नई रेसिपीज़ का आगे मिल सकूँ।